सभी विद्यार्थियों का इस नए वीडियो में फिर से स्वागत है, अभिनंदन है। प्रिय विद्यार्थियों, हम लोग अभी वेस्कुलर टिश्यू सिस्टम के बारे में अध्ययन करेंगे। इससे पहले थोड़ा सा इससे पहले वाले वीडियो के बारे में बात कर लेते हैं। इससे पहले हम लोगों ने एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम के बारे में कंप्लीट कर लिया है और सेकंड जो हमारा सिस्टम आता है वो आता है हमारा ग्राउंड टिश्यू सिस्टम। तो ग्राउंड टिश्यू सिस्टम तक हम लोगों ने हमारे टॉपिक्स है वो कंप्लीट कर लिए हैं और टिश्यू सिस्टम में ये हमारा लास्ट वाला पार्ट है जिसको हम वेस्कुलर बंडल सिस्टम के नाम से जानते हैं। जैसा कि हम जानते हैं प्लांट्स के लिए वेस्कुलर बंडल्स कितनी इंपॉर्टेंस रखते हैं। वेस्कुलर बंडल का सीधा सा मतलब ये होता है जाइलम और फ्लोएम से। जाइलम और फ्लोएम कहने का मतलब ये हुआ प्लांट्स के लिए खाना और पानी। जो व्यवस्था प्लांट के अंदर जो टिश्यूज करते हैं वो जाइलम और फ्लोएम होते हैं। ज़मीन से पानी को सोखकर पूरे प्लांट में पहुंचाने का काम जाइलम के द्वारा कंट्रोल होता है, जबकि फोटोसिंथेसिस के पश्चात जो भोजन बना है उस भोजन को पूरे प्लांट में पहुंचाने का काम फ्लोएम के द्वारा होता है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं प्लांट के लिए जो खाना और पानी उपलब्ध करवाते हैं वो वेस्कुलर बंडल टिश्यू सिस्टम होते हैं, जाइलम और फ्लोएम। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो वेस्कुलर बंडल सिस्टम के बारे में है और हम जानने का प्रयास करेंगे कि प्लांट्स के अंदर पर्टिकुलरली एंजियोस्पर्म्स के अंदर, क्योंकि सेकेंड ईयर में मेनली आपके एंजियोस्पर्म का ही पार्ट है, जिम्नोस्पर्म और लोअर ग्रुप्स है जो क्रिप्टोगेम्स है वो फर्स्ट ईयर में हम लोग पढ़ चुके हैं। तो कितने प्रकार के ये बंडल होते हैं, किस प्रकार से इनका अरेंजमेंट है, इस बारे में आज का जो वीडियो है उसके बारे में हम लोग अध्ययन करेंगे। ये है आपका सिलेबस जो हम बार-बार देख रहे हैं। इसमें जो लास्ट वाला पार्ट है वो अब हमारा कंप्लीट होने जा रहा है, टिश्यू सिस्टम, और ये उसका लास्ट पार्ट है। और जो ग्रीन वाला पार्ट है वो हमारा पहले से कंप्लीट हो चुका है। वेस्कुलर बंडल जैसा कि मैंने आपको बताया ट्रांसपोर्ट सिस्टम का एक पार्ट होता है जो प्लांट के अंदर पानी और फूड को एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाने का काम करता है और इसके दो भाग होते हैं, जाइलम एंड फ्लोएम। और इसके अलावा ये प्लांट को प्रोटेक्टिव टिश्यूज या सपोर्टिंग टिश्यूज भी के रूप में भी काम करता है, क्योंकि जो जाइलम है वो उसकी स्ट्रक्चर है वो हम लोग पहले पढ़ चुके हैं। पांच प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बना हुआ होता है और उसके अंदर काफ़ी कोशिकाएं हैं, वो थिक वॉल्ड होती है और थिक वॉल्ड होने के कारण से वो सपोर्टिंग और प्रोटेक्टिंग टिश्यूज के रूप में भी काम करता है। इस तरह से हम ये कह सकते हैं कि वेस्कुलर टिश्यू सिस्टम है वो कंडक्शन का काम तो करते ही करते हैं, यानी ट्रांसपोर्ट सिस्टम के रूप में काम तो करते ही करते हैं, इसके अलावा वो सपोर्टिंग एंड प्रोटेक्टिव टिश्यूज के रूप में भी काम करते हैं। ग्राउंड मेरिस्टेम से इनका निर्माण होता है और थोड़ा सा प्लीरोम और थोड़ा सा पेरिब्लेम के द्वारा भी इनका निर्माण है वो हो सकता है। कहने का मतलब जो वेस्कुलर बंडल सिस्टम है वो ग्राउंड मेरिस्टेम और प्लीरोम और थोड़ा सा पेरिब्लेम, इनसे इनका निर्माण है होता है। और ये सब चीज़ें हैं वो डिटेल में हम लोग मेरिस्टेमेटिक वाले टिश्यूज के अंदर पढ़ चुके हैं। जाइलम है वो मुख्य रूप से एडेक्सियल साइड में होता है और फ्लोएम की जो पोजीशन होती है वो एबेक्सियल साइड में होती है। कहने का मतलब ये हुआ फ्लोएम जाइलम के ऊपर की तरफ रहता है। दूसरे शब्दों में अगर हम ये कहना चाहें तो हम ऐसा कह सकते हैं जाइलम है वो सेंटर के नज़दीक रहता है और फ्लोएम है वो बाहर की तरफ होता है, एक्सटीरियर साइड में होता है। और लीफ के सेंस में अगर हम ये बात करें तो जो एडेक्सियल सरफेस है वो अपर सरफेस होती है और एबेक्सियल जो सरफेस है वो लोअर सरफेस होती है। तो इस तरह से हम बात कर सकते हैं कि जाइलम और फ्लोएम की जो पोजीशन है वो सामान्यतः क्या होती है। तो जो बात सामने निकल कर आई है वो अगर एक वेस्कुलर बंडल को हम सामान्य तौर पे अगर देखते हैं तो फ्लोएम ऊपर की तरफ होता है और जाइलम है वो नीचे की तरफ होता है। ये इनका पोजीशन है कि किस प्रकार से इनका अरेंजमेंट रहता है। मुख्य रूप से चार प्रकार के वेस्कुलर बंडल्स हैं वो हम लोगों के सामने आते हैं। नंबर वन है रेडियल वेस्कुलर बंडल, दूसरा है हमारा कोलेट्रल, तीसरा है हमारा बाइकोलेट्रल और चौथा है हमारा कॉन्सेंट्रिक। चारों के अंदर अगर हम डिफरेंस देखना चाहते हैं तो जो पहले वाले सिचुएशन है जिसको हम रेडियल वेस्कुलर बंडल के नाम से जानते हैं, ये मुख्य रूप से केवल केवल रूट के अंदर पाया जाता है। रूट के अंदर जो वेस्कुलर बंडल्स होंगे वो रेडियल प्रकार के होंगे और जो कोलेट्रल और बाइकोलेट्रल है ये सामान्यतः स्टेम के अंदर पाए जाते हैं।
और जो कॉन्सेंट्रिक वेस्कुलर बंडल है ये लीफ और स्टेम में पाए जा सकते हैं, जिनके बारे में हम आगे चलकर बात करेंगे। तो कहने का मतलब ये हुआ कि जो रेडियल वेस्कुलर बंडल है वो पर्टिकुलरली रूट के लिए है और कोलेट्रल और बाइकोलेट्रल जो वेस्कुलर बंडल्स हैं वो मुख्य रूप से स्टेम के लिए है। इस बात का हमें विशेष रूप से ध्यान रखना है और इनको वन बाय वन करके हम विद एग्जाम्पल समझने का प्रयास है वो करेंगे। एक अगर सभी को एक साथ में अगर हम देखना चाहते हैं कि वेस्कुलर बंडल्स है वो कितने प्रकार के हैं, पहले वाला जो डायग्राम आप देख रहे हो, बड़ा डायग्राम गोलाकार, ये रेडियल प्रकार के वेस्कुलर बंडल के रूप में आप देख रहे हो। और उसमें जो मेन बात आपके सामने निकल कर आ रही है वो ये आ रही है कि जाइलम बंडल और फ्लोएम बंडल एक दूसरे के एकांतरित क्रम में पाए जा रहे हैं। कहने का मतलब ये हुआ अलग-अलग रेडियाई यानी रेडियस त्रिज्या के ऊपर पाए जाते हैं और दोनों आपस में मिलते नहीं हैं, एक दूसरे के एकांतरित क्रम में ये पाए जाते हैं। जाइलम बंडल, उसके बाद फ्लोएम बंडल, फिर जाइलम, फिर फ्लोएम, फिर जाइलम, फिर फ्लोएम, इस तरह से एक दूसरे के ऑल्टरनेट या एकांतरित क्रम में ये पाए जाते हैं। इस प्रकार की जो सिचुएशन है उसको हम रेडियल बंडल्स के नाम से जानते हैं और ये हमेशा रूट के अंदर पाई जाती है। उसके बाद में पांच डायग्राम आप एक साथ में देख रहे हो और पांच के अंदर जो आप पहले दो डायग्राम देख रहे हो, ऊपर और नीचे वाला डायग्राम, जिसमें आप देख रहे हो कि ऊपर की तरफ जो डॉट डॉट करके दिखाया जा रहा है ये फ्लोएम है और नीचे जो चौकोर स्ट्रक्चर, जालनुमा स्ट्रक्चर जो आप देख रहे हो वो जाइलम दिखाया जा रहा है। तो ऊपर वाला जो डायग्राम आप देख रहे हो उसमें फ्लोएम और जाइलम है और उसके नीचे वाला जो डायग्राम आप देख रहे हो उसमें फ्लोएम और जाइलम के बीच में एक कैम्बियम की स्ट्रिप है वो लगा दी गई है, दिखाई दे रही है, शो कर रही है। इसका मतलब ये हुआ कि ऊपर वाला डायग्राम और नीचे वाले डायग्राम में केवल मेन एक डिफरेंस है कि ऊपर वाले में कैम्बियम नहीं है, नीचे वाले में कैम्बियम पाया जाता है। और दोनों में समानता ये है, ऊपर की तरफ फ्लोएम है और नीचे की तरफ जाइलम है। तो ऊपर की तरफ फ्लोएम और नीचे की तरफ जाइलम होने के कारण से इस प्रकार की सिचुएशन को हम कोलेट्रल के नाम से जानते हैं। कोलेट्रल, ऊपर की तरफ फ्लोएम और नीचे की तरफ जाइलम, और दोनों के बीच में दूसरा जो डिफरेंस है, पहली तो समानता है, दूसरा जो डिफरेंस है ऊपर वाले में कैम्बियम नहीं है इसलिए उसको क्लोज्ड प्रकार का वेस्कुलर बंडल कहेंगे, और नीचे वाले में कैम्बियम की स्ट्रिप पाई जा रही है इसलिए उसको ओपन प्रकार का वेस्कुलर बंडल कहेंगे। तो दोनों में एक समानता है फ्लोएम और जाइलम की, और असमानता है कैम्बियम का होना या नहीं होना। और डियर स्टूडेंट्स, ऊपर वाला जो वेस्कुलर बंडल है, जो क्लोज्ड प्रकार का बंडल है, ये हमेशा मोनोकॉट स्टेम में पाया जाता है, और नीचे जो कैम्बियम की स्ट्रिप दोनों के बीच में हो गई है ये डाइकॉट स्टेम में पाया जाता है।
तो ये ऊपर नीचे वाला डायग्राम हो गया। उसके बाद में आगे चलते हैं, जो बड़ा सा डायग्राम देख रहे हो उसमें बीच के अंदर जालीनुमा स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है, वो है जाइलम। जाइलम के ऊपर भी फ्लोएम है और जाइलम के नीचे भी फ्लोएम है। ऊपर वाला आउटर फ्लोएम, नीचे वाला इनर फ्लोएम और बीच वाला जाइलम। कहने का मतलब ये हुआ इस वेस्कुलर बंडल के अंदर जाइलम एक है, फ्लोएम उसके ऊपर भी है, फ्लोएम उसके नीचे भी है। इस प्रकार की सिचुएशन को हम बाइकोलेटरल प्रकार का वेस्कुलर बंडल कहते हैं। कुछ डाइकोट स्टेम्स एग्जाम्पल हम आगे चलकर लेंगे, उसमें इस प्रकार की सिचुएशन पाई जाती है जिनमें बंडल कोलेट्रल नहीं होकर बाइकोलेटरल हो जाते हैं। कोलेट्रल का मीनिंग हम लोगों ने देखा था, ऊपर फ्लोएम नीचे जाइलम, लेकिन बाइकोलेटरल का मतलब है जाइलम बीच में है, ऊपर भी फ्लोएम है और नीचे भी फ्लोएम है। इसको हम बाइकोलेटरल प्रकार का बंडल कहते हैं। उसके बाद में हम आगे चलते हैं लास्ट वाले डायग्राम्स में, ऊपर वाला डायग्राम और नीचे वाला डायग्राम। ऊपर वाले में आप देख रहे हो और नीचे वाले में दोनों में जो समानता है वो ये समानता है, एक टिश्यू को दूसरे वाला टिश्यू घेरे हुए है। पहले वाले में जाइलम को फ्लोएम घेरे हुए है, दूसरे में फ्लोएम को जाइलम घेरे हुए है। ये दोनों में असमानता है। तो पहले वाले की बात हम कर लेते हैं जिसके अंदर जाइलम सेंटर में है और फ्लोएम उसको घेर रहा है, इसको हम एम्फीक्राइबल के नाम से जानते हैं। और दूसरे वाले में फ्लोएम सेंटर में है, जाइलम उसको घेर रहा है, उसको हम एम्फीवेसल के नाम से जानते हैं। और दोनों के लिए जो कॉमन शब्द है वो है कॉन्सेंट्रिक। कॉन्सेंट्रिक का मतलब ये है एक टिश्यू दूसरे को घेर रहा है, और उसको फिर हमने दो भागों में डिवाइड किया, एम्फीक्राइबल एंड एम्फीवेसल। जिसमें जाइलम बीच में है वो एम्फीक्राइबल है, जिसमें फ्लोएम बीच में है उसके अंदर, अ, अ, एम्फीवेसल के नाम से हम इसको जानते हैं। तो ये एक ब्रॉड सेंस में हम लोगों ने वेस्कुलर बंडल के जो टाइप्स हैं उनको जानने का प्रयास किया। उसके बाद में इसी बात को हम वन बाय वन करके आगे चलते हैं। पहले सिचुएशन आती है आपकी रेडियल वेस्कुलर बंडल के बारे में। जैसा कि मैंने आपसे कहा, इस प्रकार की सिचुएशन है वो हमेशा रूट के अंदर पाई जाती है। और वेस्कुलर बंडल जो जाइलम और फ्लोएम है उनका अरेंजमेंट किस प्रकार से होता है वो देखिए। जाइलम और फ्लोएम अलग-अलग, एक दूसरे से अलग-अलग सेपरेट रूप से पाए जाते हैं और अलग-अलग रेडियाई यानी त्रिज्या के ऊपर स्थित होते हैं, एक दूसरे से आपस में मिलते नहीं हैं। कहने का मतलब ये है एकांतरित क्रम में पाए जाते हैं। Xylem phloem, xylem phloem, xylem phloem, आपस में इनका कनेक्शन नहीं होता है और इस प्रकार से एक दूसरे के एकांतरित क्रम में पाए जाने के कारण से इसको हम रेडियल वेस्कुलर बंडल या रेडियल बंडल्स के नाम से जानते हैं। और डियर स्टूडेंट्स, इस प्रकार की सिचुएशन हमेशा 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 रूट के अंदर पाई जाती है। इनके नंबर कितने हैं उसके आधार पे हम मोनोकोट और डाइकोट रूट में डिफरेंस करते हैं, वो एक अलग मैटर है जिसके आगे चलकर हम लोग बात करेंगे। लेकिन जो मेन बात है वो ये है, जाइलम और फ्लोएम है वो एक दूसरे के एकांतरित क्रम में पाए जाते हैं, अलग-अलग त्रिज्या के ऊपर पाए जाते हैं और इस प्रकार की सिचुएशन को हम रेडियल बंडल्स के नाम से जानते हैं। और ये रूट का विशेष लक्षण है। इनके अंदर कोई प्राइमरी कैम्बियम जैसी स्ट्रक्चर है वो नहीं होती है, लेकिन डाइकोट जो रूट होती है उसमें असामान्य रूप से कैम्बियम की स्ट्रक्चर बनती है। वो एक अलग मैटर है, वो जब हम सेकेंडरी ग्रोथ पढ़ेंगे तब जाकर हम बात करेंगे कि किस प्रकार से सेकेंडरी जो ग्रोथ होती है डाइकोट प्लांट की रूट के अंदर, वो कैम्बियम किस प्रकार से डेवलप होकर हमारे सामने आता है, उसके बारे में हम अलग से बात करेंगे। लेकिन मुख्य रूप से रूट के अंदर कैम्बियम है जैसी कोई स्ट्रक्चर है वो नहीं पाई जाती है। कहने का मतलब ये हुआ कि अगर हम सामान्य रूप से बात करें तो रूट में सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होती है, लेकिन असामान्य रूप से डाइकोट रूट के अंदर सेकेंडरी ग्रोथ होती है। उसके लिए एक नया कैम्बियम बनकर आता है, किस प्रकार से बनता है ये सेकेंडरी ग्रोथ में हम लोग बात करेंगे। नंबर के आधार पे हम मोनोकोट और डाइकोट में डिफरेंस करते हैं। जिन प्लांट्स के अंदर जाइलम और फ्लोएम के नंबर्स दो से लेकर छह तक होते हैं वो डाइकोट रूट होती है, और जिनके अंदर इनके नंबर छह से ज़्यादा होते हैं, मोर देन सिक्स, वो मोनोकोट होते हैं। बहुत सिंपल सी आइडेंटिफिकेशन है मोनोकोट और डाइकोट के लिए। दो, नंबर दो, दो का मतलब ये हुआ दो जाइलम दो फ्लोएम। तीन, तीन का मतलब तीन जाइलम तीन फ्लोएम। चार का मतलब चार जाइलम चार फ्लोएम। पांच, पांच जाइलम पांच फ्लोएम, और छह, छह जाइलम और छह फ्लोएम। अप टू सिक्स नंबर होने का मतलब ये हुआ कि वो डाइकोट है, और जहां पर छह से ज़्यादा इनके नंबर हो जाते हैं जाइलम और फ्लोएम के, वो मोनोकोट हो जाती है। ये विशेष रूप से हम लोगों को बात याद में रखनी है। बहुत इजी आइडेंटिफिकेशन है और इस चीज़ को हमेशा के लिए आप अपने दिमाग में बिठा लीजिए। जब भी हमें कंपैरिजन की बात आती है, डिफरेंस करने की बात आती है मोनोकोट और डाइकोट रूट के अंदर, ये सबसे बड़ा आइडेंटिफिकेशन का मेन पॉइंट है जो हमारे से ध्यान में आना चाहिए। उसके बाद में हम बात करते हैं कि जाइलम और फ्लोएम के नंबर के आधार पर जो डाइकोट रूट है उसको हम अलग-अलग नाम से पुकारते हैं। अगर वहां पर नंबर एक है, कहने का मतलब एक जाइलम और एक फ्लोएम, तो वो मोनो आर्क कंडीशन कहलाएगी। अगर उसमें दो जाइलम और दो फ्लोएम है तो डाई आर्क कंडीशन कहलाती है। तीन जाइलम तीन फ्लोएम है तो ट्राई आर्क कंडीशन कहलाती है। चार प्लस चार है तो टेट्रार्क, पांच है तो पेंटार्क, सिक्स है तो हेक्सार्क कंडीशन कहलाती है। और डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि मैंने कहा, छः से ज़्यादा जब होते हैं तो वो मोनोकोट रूट होती है, और उसके लिए जो टेक्निकल टर्म हम काम में लाते हैं वो पोली आर्क कंडीशन है, वो हम काम में लाते हैं। तो कहने का मतलब ये हुआ कि जो मोनोकोट रूट होगी उसमें पोली आर्क कंडीशन होगी, और जो डाइकोट होगी उसमें सामान्यतः दो से लेकर छः जाइलम और फ्लोएम के ग्रुप्स है वो पाए जाते हैं और उसी के आधार पे उनको हम अलग-अलग नाम से पुकारते हैं। जैसा कि आप देख रहे हो डाई, ट्राई, टेट्रा, पेंटा और हेक्सा आर्क है, वो हम लोग उस नाम से पुकारते हैं। जो बात अभी हम लोगों ने की है उसी को एक डायग्राम के माध्यम से भी आप देख सकते हो। डाई आर्क में आप देख रहे हो ऊपर और नीचे दो जाइलम दिख रहे हैं और दो साइड में जो ब्लैक स्पॉट्स हैं ये आपको फ्लोएम के रूप में दिखाई दे रहा है। अंदाजा लगा लीजिए आराम से, अंदाजा लगाने की जरूरत ही नहीं है, बिल्कुल क्लियर दिख रहा है। जो वो, अ, ब्लैक स्पॉट है एक तरफ वो फ्लोएम, उसके बाद जाइलम, फिर ब्लैक स्पॉट है वो, अ, फ्लोएम, फिर जाइलम। एक सर्किल निकाल लीजिए आप, जाइलम और फ्लोएम एक दूसरे के अल्टरनेट हुआ या नहीं हुआ? बिल्कुल हुआ है। इस प्रकार की कंडीशन को हम डाई आर्क के नाम से जानते हैं। दूसरे वाला डायग्राम आप देख रहे हो, इसमें तीन प्लस तीन है, तीन फ्लोएम और तीन जाइलम है, ट्राई आर्क। तीसरे डायग्राम के अंदर चार प्लस चार है, चार जाइलम और चार फ्लोएम जो एक दूसरे के ऑल्टरनेट है, टेट्रार्क। और लास्ट वाला जो डायग्राम है ये मोनोकोट रूट को रिप्रेजेंट कर रहा है, जिसके अंदर पोली आर्क कंडीशन दिखाई गई है। आराम से आप देख सकते हो कि जाइलम और फ्लोएम के जो नंबर है वो छह से ज्यादा है। तो ये जो चार डायग्राम्स आप देख रहे हो उसमें शुरू के जो तीन डायग्राम्स हैं ये डायकोट रूट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और जो लास्ट वाला डायग्राम है ये मोनोकोट रूट को रिप्रेजेंट कर रहा है। कितना क्लियर कट पहचान के रूप में, आइडेंटिफिकेशन के रूप में आप इनको देख सकते हो। और जैसा कि मैंने कहा, इस प्रकार की सिचुएशन हमेशा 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 रूट के अंदर पाई जाती है। तो जब भी कोई रूट के बारे में आपसे पूछे कि रूट में किस प्रकार के वेस्कुलर बंडल पाए जाते हैं, तो हमारा पहला और आखिरी आंसर है वो यही होता है, रेडियल वेस्कुलर बंडल पाए जाते हैं। और उसमें मोनोकोट और डायकोट की जब डिफरेंस करने की बात होती है तब हम कहते हैं छः तक है वो डायकोट रूट है और छः से ज़्यादा है वो मोनोकोट रूट है, वो होती है। उसके बाद में हम आते हैं सेकंड टाइप पर, जिसको हम कहते हैं कोलेट्रल प्रकार के बंडल्स। कोलेट्रल का मतलब जैसा मैंने आपको बतलाया, एक तरफ फ्लोएम है और एक तरफ जाइलम है। अगर एक बंडल को हम अपने सामने देखें तो ऊपर की तरफ उसमें फ्लोएम होता है और नीचे की तरफ उसमें जाइलम होता है। दूसरे शब्दों में, जैसा कि अभी हमने जाना था, केंद्र की तरफ, सेंटर की तरफ जो स्टेम है, स्टेम का जो सेक्शन कटिंग हम लोगों ने किया है उसके सेंटर के पास में जाइलम होगा और सेंटर से दूसरी तरफ यानी परिधि की तरफ है वो फ्लोएम होता है। इस प्रकार का अरेंजमेंट है वो जाइलम और फ्लोएम का होता है, एक तरफ फ्लोएम एक तरफ जाइलम। तो इस प्रकार के जो बंडल्स हैं उनको हम कोलेट्रल वेस्कुलर बंडल के नाम से जानते हैं।
और इन्हीं बंडल्स को बड़ा कर कर जो शुरू में भी हमने आपको दिखाया था, वापस से अब देखिए बहुत क्लियर, अ, डिफरेंस है, वो आप इनमें देख सकते हो। शुरू के जो ऊपर, ऊपर की जो लाइन आप देख रहे हो उसमें आप देखिए कोलेट्रल क्लोज्ड, दूसरा डायग्राम ऊपर वाले देखना है आपको, नीचे नहीं जाना है, कोलेट्रल ओपन, और तीसरे वाला का आगे चलकर हम लोग बात करेंगे जिसमें बाई कोलेट्रल लिखा हुआ है। तो फिलहाल ऊपर वाले लाइन में आपको शुरू के दो डायग्राम्स में रहना है। पहले वाला डायग्राम आप देख रहे हो ऊपर की तरफ खाली जगह पे फ्लोएम लिखा हुआ है और उसके नीचे की तरफ लिखा हुआ है जाइलम। और दूसरे वाले डायग्राम में आप देखिए ऊपर की तरफ फ्लोएम है, बीच में कैम्बियम आ गया है यहाँ पर, और नीचे की तरफ है वो जाइलम है। डियर स्टूडेंट्स, जो कॉमन है वो ये है, एक तरफ फ्लोएम एक तरफ जाइलम, और जो असमान है पहले में कैम्बियम नहीं है, दूसरे में कैम्बियम है। तो ये दो प्रकार के बंडल्स जो कोलेट्रल के टाइप है, पहले वाले को हम क्लोज्ड कोलेट्रल कहेंगे, दूसरे को ओपन कोलेट्रल कहेंगे। ये बात हमें आगे चलकर ध्यान में रखनी है और आगे वाले डायग्राम्स की बात है वो आगे चलकर फिर हम करेंगे जब उससे कंसर्न है जो आएगा। उसी बात को दोबारा से जो अभी हम लोग कर रहे थे, जाइलम और फ्लोएम के बीच में कैम्बियम है या नहीं है, उसके आधार पे कोलेट्रल को हम दो भागों में डिवाइड करते हैं। एक को हम कहते हैं क्लोज्ड कोलेट्रल बंडल और एक को हम कहते हैं open collateral bundle. Dear students, closed का मतलब उसमें कैम्बियम की स्ट्रिप या पट्टी या लेयर नहीं है और ओपन में कैम्बियम पाया जाता है। तो क्लोज्ड प्रकार के जो बंडल्स हैं वो मोनोकॉट स्टेम में पाए जाते हैं और ओपन प्रकार के जो वेस्कुलर बंडल है वो डाइकोट स्टेम के अंदर पाए जाते हैं। यहाँ पर भी ये बात ध्यान में रखने वाली है। मोनोकॉट स्टेम और डाइकोट स्टेम के अंदर जो डिफरेंस है वो यहाँ पर आकर क्लियर मालूम चल रहा है। मोनोकॉट में कैम्बियम नहीं होता इसलिए वो क्लोज्ड है, डाइकोट में कैम्बियम होता है इसलिए वो ओपन है। और इसी बात को आगे चल फिर हम, अ, डिटेल में जाने का प्रयास कर रहे हैं। जो क्लोज्ड कोलेट्रल बंडल है, जाइलम और फ्लोएम के बीच के अंदर कैम्बियम की पट्टी या स्ट्रिप नहीं पाई जाती है। और इसका मतलब ये हुआ कि मोनोकॉट स्टेम में इस प्रकार की सिचुएशन होने के कारण से उनमें सामान्य प्रकार की सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होती है। मोनोकोट्स के अंदर सामान्य प्रकार की सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होती है, इस बात का हमें ध्यान में रखना है और बहुत ज़रूरी है। हाँ, कुछ मोनोकोट प्लांट्स के अंदर एबनॉर्मल टाइप की सेकेंडरी ग्रोथ होती है, वो हम सेकेंडरी ग्रोथ में बात करेंगे। इस बात का ध्यान में हम लोगों को रखना है। और बहुत से, अ, प्लांट्स हैं जिनके बारे में हम बात करेंगे, जैसे ड्रेसिना है, जैसे एगेव है, इन सब के बारे में हम आगे चलकर बात करेंगे। और जो ये बंडल्स होते हैं इनके चारों तरफ एक लेयर पाई जाती है, अ, मोटी भित्ति वाली स्क्लेरेन्काइमा की, जिसको हम बंडल शीथ के नाम से भी जानते हैं। वो बंडल शीथ होती है जो वेस्कुलर बंडल को मजबूती प्रदान करती है।
और जो ये क्लोज्ड कोलेटरल टाइप के जो बंडल होते हैं यानी मोनोकॉट्स के अंदर, इनमें बंडल शीथ का पाया जाना एक विशेष लक्षण है। इस बात का भी विशेष रूप से हम लोगों को ध्यान में रखना है, जो कि स्क्लेरेन्काइमा की बनी हुई होती है। और एक बात हमें और यहाँ पर ध्यान में रखनी है कि जो जाइलम के जो टिश्यूज है यहाँ पर वाई शेप्ड के अंदर अरेंज होते हैं, लीनियर नहीं होता, वाई शेप में होता है। और नीचे की तरफ एक लाइसोजीनियस कैविटी भी इनके अंदर पाई जाती है, उसका भी हमें ध्यान में रखना पड़ेगा। तो वे मोनोकोट के वेस्कुलर बंडल्स की जब हम लोग बात करते हैं तो वहाँ पर हमें पहला पॉइंट तो ये हुआ कि वेस्कुलर बंडल कोलेटरल होते हैं, ऊपर फ्लोएम नीचे जाइलम। दूसरा पॉइंट हमारा ये होगा कि ये क्लोज्ड प्रकार के होते हैं, कहने का मतलब कैम्बियम नहीं होता है। तीसरा पॉइंट हमारा ये होता है इसके चारों तरफ बंडल शीथ पाई जाती है, जो कि अभी अपन बात कर रहे थे स्क्लेरेन्काइमा की। चौथी बात हम करेंगे तो ये कहेंगे कि जाइलम के जो कोशिकाएँ हैं, वेसल्स हैं, उनका अरेंजमेंट वाई के आकार का होता है। और लास्ट वाला जो पॉइंट होगा, इसमें नीचे की तरफ एक केविटी पाई जाती है जिसको हम लाइसोजीनियस केविटी के नाम से जानते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जिसके बारे में हम लोगों को मालूम होना चाहिए। अब हम आते हैं डाइकोट प्लांट्स की तरफ, जिनमें कोलेटरल प्रकार के जो बंडल है वो ओपन प्रकार के बंडल होते हैं और इनमें जाइलम और फ्लोएम के बीच में कैम्बियम की एक पट्टी पाई जाती है जिसको कि हम फेसिकुलर कैम्बियम के नाम से भी जानते हैं, इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम के नाम से भी जानते हैं। डियर स्टूडेंट्स, ये कैम्बियम सेकेंडरी ग्रोथ के लिए सहायक होता है, जो सामान्य प्रकार की सेकेंडरी ग्रोथ होती है उसको संचालित करने का काम करता है और इस प्रकार की सिचुएशन है वो डाइकोट स्टेम के अंदर पाई जाती है। डिटेल में हम लोग जब सेकेंडरी ग्रोथ का टॉपिक पढ़ेंगे, जब इनके बारे में और डिटेल में हम लोग जाएँगे। अब हम आते हैं तीसरे प्रकार के बंडल के बारे में। तीसरा जो प्रकार है आपका है वो है बाइकोलेटरल वेस्कुलर बंडल, जिसमें हमने बात की थी बीच में जाइलम है, ऊपर भी फ्लोएम है और नीचे भी फ्लोएम है। दो जगह फ्लोएम होने के कारण से हम इसको बाइकोलेटरल वेस्कुलर बंडल्स के नाम से जानते हैं। और ये इस प्रकार का बंडल भी डाइकोट स्टेम्स के अंदर कुछ पर्टिकुलर प्लांट्स हैं उनके अंदर इस प्रकार की सिचुएशन है और उनके अंदर पाई जाती है। बीच में जाइलम, ऊपर वाला फ्लोएम आउटर फ्लोएम, नीचे वाला इनर फ्लोएम। तो इस प्रकार से दो फ्लोएम होने के कारण से उसको हम बाइकोलेटरल का नाम है वो देते हैं और दोनों के बीच में कैम्बियम है वो प्रेजेंट होगा। और यहाँ पर कैम्बियम की दो स्ट्रिप होगी, जाइलम के ऊपर वाले फ्लोएम और जाइलम के बीच में भी, और जाइलम के नीचे जो फ्लोएम है उसके और जाइलम के बीच में भी, अ, कैम्बियम की स्ट्रिप है वो पाई जाएगी। तो इस तरह से कैम्बियम की दो पट्टिकाएँ वो यहाँ पर हम लोगों को देखने को मिलती है और ये बाइकोलेटरल प्रकार का बंडल है वो कहलाता है। परिधि की तरफ जो बंडल होता है उसको बाहरी फ्लोएम या एक्सटर्नल फ्लोएम के नाम से जानते हैं या आउटर फ्लोएम के नाम से जानते हैं, और जो सेंटर के पास में होता है उसको हम इनर फ्लोएम के नाम से या जो सेंटर की तरफ होता है उसको हम इनर फ्लोएम के नाम से जानते हैं या इंटरनल फ्लोएम के नाम से जानते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, इस चीज़ का हमें विशेष रूप से ध्यान में रखना है कि किस प्रकार से फ्लोएम और जाइलम का जो अरेंजमेंट है और किस प्रकार से जाइलम और फ्लोएम के बीच में जो कैम्बियम की जो स्ट्रिप है वो आ रही है, उसके आधार पे उसका नामकरण है वो होता है। डियर स्टूडेंट्स, इस प्रकार की जो सिचुएशन है वो बहुत कॉमनली हमें कुकुरबिटा के स्टेम में देखने को मिलती है। कुकुरबिटा वो प्लांट है जो कुकुरबिटेसी फैमिली के जो मेंबर्स है कुकुरबिटा, और भी बहुत सारे मेंबर्स हैं। ज़्यादातर जो सब्जी हम वेजिटेबल्स जो यूज करते हैं वो कुकुरबिटेसी फैमिली के प्लांट्स होते हैं और उन प्लांट्स में सामान्यतया बाइकोलेटरल प्रकार के बंडल्स हैं वो पाए जाते हैं। कहने का मतलब यह हुआ कि यहाँ पर कैम्बियम की जो सिचुएशन है वो बढ़ जाती है, दो फ्लोएम हो, सॉरी, फ्लोएम की सिचुएशन है वो बढ़ जाती है दो फ्लोएम होने के कारण से। इस तरह से भोजन का जो ट्रांसलोकेशन होता है उसके में उसको काफ़ी सहायता है या हेल्प है वो मिलती है। ये निश्चित रूप से प्लांट के लिए फ़ायदेमंद है। इस प्रकार से उसको अपने ज़रूरत के आधार पे ये बाइकोलेटरल्स प्रकार की सिचुएशन है वो पाई जाती है। अब हम चलते हैं चार नंबर के पॉइंट में। ये है आपका कॉन्सेंट्रिक वेस्कुलर बंडल, जिसमें हम लोगों ने बात की थी कि एक जो टिश्यू है वो बीच में होगा और दूसरा उसको घेरे हुए होगा। अगर जाइलम बीच में है फ्लोएम घेरे हुए, फ्लोएम बीच में है तो जाइलम उसको घेरे हुए। इस प्रकार से एक टिश्यू दूसरे टिश्यू के द्वारा घेरे हुए होता है। एक सेंटर में है दूसरा उसको घेरे हुए, कोई सा भी सेंटर में है उसके आधार पे हम इसको दो भागों में डिवाइड करते हैं। एक को हम कहते हैं एम्फीवेसल बंडल और एक को कहते हैं हम एम्फीक्राइबल बंडल। दोनों में क्या डिफरेंस है उसके बारे में हम अभी बात करते हैं, लेकिन मेन बात यही है कि एक सेंटर में है और दूसरा उसको घेरे हुए है। इस बात का विशेष रूप से हम लोगों को ध्यान में रखना है, ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है। तो पहले के बाद में बारे में हम लोग बात करते हैं, ये है आपका एम्फीवेसल बंडल के बारे में। और इसके अंदर क्या होगा, एम्फीवेसल के अंदर आप देख रहे हो कि जो वेस्कुलर बंडल जिसमें जाइलम है वो इन सर्कल्स है, सेंट्रल स्ट्रैंड ऑफ फ्लोएम, कहने का मतलब फ्लोएम सेंटर में जाइलम उसको घेर रहा है, उस प्रकार की सिचुएशन को हम एम्फीवेसल बंडल के नाम से जानते हैं। और इसका एक नाम और है जिसको हम लेप्टोसेंट्रिक बंडल भी कहते हैं। और सामान्यतः ये ड्रेसिना और युका जो लिलियसी फैमिली के मेंबर्स हैं उनमें इस प्रकार की सिचुएशन है वो हमें देखने को मिलती है। फ्लोएम जाइलम के द्वारा घिरा हुआ है, एम्फीवेसल के नाम से हम इसको कहते हैं। तो यहाँ पर एग्जाम्पल है उसका भी आप ध्यान में रखिएगा। और दूसरा जो आता है एम्फीक्राइबल, ये जाइलम को घेर कर रखता है, जाइलम सेंटर में है, फ्लोएम उसको घेर रहा है। और इसका जो दूसरा नाम है वो है हेड्रोसेंट्रिक। उसका नाम था लेप्टोसेंट्रिक, इसका नाम है हेड्रोसेंट्रिक। दोनों के नाम से भी क्वेश्चन है वो अक्सर पूछ लिया जाता है। और ये टेरिडोफाइटा का जो सिलिजिनेला नामक प्लांट है उसमें इस प्रकार की सिचुएशन है वो हम लोगों को देखने को मिलती है। तो ये चीज़ है वो आप ध्यान में रखिएगा डियर स्टूडेंट्स। दोनों के दोनों सिचुएशंस, भले ही वो एम्फीवेसल हो भले ही वो एम्फीक्राइबल हो, यहाँ पर कैम्बियम नहीं पाया जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर ये क्लोज्ड प्रकार के बंडल होते हैं। दोनों ही सिचुएशन में कैम्बियम नहीं देखने को हम लोगों को मिलता है। इस प्रकार से जो कॉन्सेंट्रिक प्रकार के बंडल्स होते हैं वो क्लोज्ड प्रकार के बंडल होते हैं। अब जो स्टडी हम लोगों ने अभी तक की है उसका एक समरी के रूप में एक डायग्राम है वो आपके सामने है। वेस्कुलर बंडल चार प्रकार की सिचुएशन आप देख रहे हो। हम सबसे नीचे की तरफ चलेंगे, पहले नीचे वाला देखिए जिसमें रेडियल लिखा हुआ है। रेडियल का मतलब जाइलम और फ्लोएम एक दूसरे के एकांतरित क्रम में, और ये मोनोकोट और डाइकोट के रूट में पाए जाते हैं। ये हमने बात की थी और हमने कहा था कि जो डाइकोट है उसमें दो से लेकर छः तक और जो मोनोकोट है उसमें छः से ज़्यादा बंडल पाए जाते हैं। उसके बाद में सबसे ऊपर चलिए वापस कोलेट्रल। कोलेट्रल का मतलब ये ऊपर की तरफ फ्लोएम, नीचे की तरफ जाइलम। इस प्रकार का जब अरेंजमेंट होता है उसको कोलेट्रल कहते हैं। ये दो प्रकार के हैं, एक क्लोज्ड एक ओपन। अगर उसमें कैम्बियम नहीं है जैसा कि मोनोकोट स्टेम में होता है, एग्जाम्पल आप देख रहे हो जिया मेज यानी मक्का, उसमें क्लोज्ड प्रकार के बंडल पाए जाते हैं। और नीचे जो कोलेट्रल ओपन है ये डाइकॉट स्टेम है जिसमें कैम्बियम पाया जाता है। उसके बाद में हम आते हैं बाई कोलेट्रल, जिसमें ऊपर भी फ्लोएम नीचे भी फ्लोएम बीच में जाइलम पाया जाता है। ये कुकुरबिटेसी का कुकुरबिटा में पाया जाता है। और फिर तीन नंबर पे आई है जिसको कॉन्सेंट्रिक कहा गया है, एम्फीक्राइबल और एम्फीवेसल। एम्फीक्राइबल को हेड्रोसेंट्रिक के नाम से भी जानते हैं और एम्फीवेसल को लेप्टोसेंट्रिक के नाम से भी जानते हैं। दोनों के एग्जाम्पल्स हैं वो आपके सामने हैं। एम्फीवेसल में फ्लोएम बीच में जाइलम उसको घेरे हुए, एम्फीक्राइबल में जाइलम बीच में फ्लोएम उसको घेरे हुए है। इस प्रकार से एक समरी के रूप में अगर हम देखना चाहते हैं तो ये एक रेखीय डायग्राम के माध्यम से या एक अरेंजमेंट जो किया है हमने, सीक्वेंस का अरेंजमेंट किया है, उसके आधार पे हम इसका कंक्लूजन है वो हम लोग निकाल सकते हैं। Last but not the least, काम क्या होता है इनका, और जैसा कि हमने शुरू में बात की थी ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम के रूप में ये काम करते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट काम करते हैं। खाना और पानी, क्योंकि खाने और पानी के बिना कोई भी काम है वो चल नहीं सकता है। और जैसा कि हम लोगों ने बात की, खाना और पानी के अलावा इनकी जो सेल्स हैं वो थिक वॉल्ड होने के कारण से सपोर्टिंग और प्रोटेक्शन का काम भी करती है। लेकिन मुख्य जो काम है जाइलम का, पानी का ट्रा-, ट्रांसपोर्ट करना, और पानी के साथ में निश्चित रूप से मिनरल्स हैं वो मिट्टी से प्लांट के अंदर आते हैं। तो पानी का जो संवहन होता है वो जाइलम के माध्यम से होता है, और जो, अ, फोटोसिंथेसिस के पश्चात जो फूड बनता है उसका जो पूरे पौधे में एक स्थान से दूसरे स्थान तक मतलब ट्रांसलोकेशन है वो फ्लोएम के माध्यम से होता है। तो जाइलम पानी, फ्लोएम खाना, इस तरह से ये दोनों के द्वारा ये काम है वो संपादित होता है। लास्ट में आप रेफरेंसेस देखिए कि कौन सी किताबें हैं वो आपके लिए उपयोगी है। एम एस ताइल सर की प्लांट एनाटॉमी जो कि केवल इंग्लिश में है, हिंदी वर्जन अभी तक आया नहीं है। सेकंड के अंदर आप देख सकते हो सिंह पांडे जैन रस्तोगी पब्लिकेशंस, ये हिंदी और अंग्रेजी दोनों में उपलब्ध है, तो आप इनको रेफरेंस बुक के रूप में यूज कर सकते हो। डियर स्टूडेंट्स, ये था आज का हमारा टॉपिक जो वेस्कुलर बंडल सिस्टम के बारे में था, और हमने विस्तृत रूप से जानने का प्रयास किया कि वेस्कुलर बंडल जो कि प्लांट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, जो कि खाना और पानी से जुड़े हुए हैं, निश्चित रूप से वो बहुत इंपॉर्टेंट है। उनकी स्ट्रक्चर के बारे में जाना, किन प्लांट्स में होता है, कैम्बियम है या नहीं है, किस प्रकार की सिचुएशंस अलग-अलग प्लांट में पाई जाती है, उसके बारे में हम लोगों ने जानने का प्रयास किया। निश्चित रूप से ये आपके लिए एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, और अगर आप बॉटनी को ही आगे लेके चलना चाहते हैं, आपके नॉलेज और एक्सपीरियंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्रिया से पहले एक बात मैं और कहना चाहता हूं कि आप लोग वीडियो देखने के पश्चात निश्चित रूप से इसको सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करेंगे तो निश्चित रूप से हमारे आगे वाले जो वीडियो है वो अपने आप आप तक पहुंचते रहेंगे, आपको कहीं भी सर्च करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इसलिए आप देखने के पश्चात लाइक कीजिए और उसको सब्सक्राइब कीजिए, ये सब आपके फ़ायदे की बातें हैं। तो निश्चित रूप से आप इस पर अमल करेंगे और हमारे वीडियो को सब्सक्राइब करेंगे। Thank you, बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।